गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ कि आपको विद्यालय आकर बहुत ही अच्छा लग रहा होगा। बच्चों, Mission Shikshan Samvad के अंतर्गत दैनिक पठन पाठन में आज प्रस्तुत है कक्षा आठ गृह शिल्प का पाठ बारह धुलाई कला। आइए पढ़ते हैं जल के प्रकार। आइए शुरू करते हैं। हमारे वस्त्र हमारे प्रतिदिन के जीवन का अभिन्न अंग है। ये हमारे व्यक्तित्व को प्रभावशाली बनाते हैं। वस्त्र पहनने पर गंदे हो जाते हैं, उन पर धूल, पसीना या किसी चीज़ के दाग या धब्बे पड़ जाते हैं। वस्त्र कई प्रकार के होते हैं, जैसे सूती, ऊनी, रेशमी आदि। अतः इनकी धुलाई का तरीका भी अलग-अलग होता है। सभी वस्त्रों को एक ही प्रकार से धोने पर उनकी सुंदरता और व टिकाऊपन कम हो जाती है। इनको धोते समय भिन्न-भिन्न विधियों का उपयोग किया जाता है ताकि उनका रंग व बनावट ठीक रहे तथा वे सुंदर दिखें। वस्त्रों की धुलाई हम जल द्वारा करते हैं। जल के दो प्रकार होते हैं, कठोर जल व मृदु जल। आइए जानें कठोर जल और मृदु जल में क्या अंतर है। मृदु जल यह पीने में सादा, स्वाद रहित होता है। वस्त्रों में साबुन लगाने पर झाग निकलता है, वस्त्र साफ धुलते हैं। कठोर जल यह पीने में हल्का नमकीन या खारा होता है। जल में कैल्शियम और मैग्नीशियम की उपस्थिति के कारण जल कठोर हो जाता है। वस्त्रों में साबुन लगाने पर झाग नहीं निकलता है। वस्त्रों में हल्का पीलापन आ जाता है। धुलाई कला से संबंधित जानकारी आप पिछली कक्षा में पढ़ चुके हैं। वस्त्र धोने से पूर्व उनमें लगे दाग धब्बों को भी छुड़ाना आवश्यक है। धुलाई कला से संबंधित जानकारी आप पिछले कक्षा में पढ़ चुके हैं। वस्त्र धोने से पूर्व उनमें लगे दाग धब्बों को भी छुड़ाना आवश्यक है। वस्त्र पर सामान्य दाग धब्बे छुड़ाने की विधि। स्याही के धब्बे। स्याही का दाग तुरंत साबुन तथा पानी से दूर किया जा सकता है। धब्बे पर नमक, नींबू का रस, खट्टा दही आदि लगा देने देना चाहिए। कुछ देर बाद वस्त्र को साबुन से अच्छी तरह धो लेना चाहिए। हल्दी का धब्बे। हल्दी का ताज़ा धब्बा साबुन या कपड़े धोने का सोडा और गर्म पानी से धोने से छूट जाता है, परंतु धब्बा स्प्रिट में कुछ देर भिगो देने से छूटता है। पुराना धब्बा।
रक्त के धब्बे, रक्त का ताज़ा धब्बा नमक लगाकर ठंडे पानी से धोने से छूट जाता है। सूती या लिनन के वस्त्रों को पानी में भिगोकर अमोनिया या हाइड्रोजन परऑक्साइड लगाना चाहिए। फिर वस्त्र पर दो तीन बार साबुन लगाकर धोने से रक्त का धब्बा छूट जाता है। चाय के धब्बे, यदि चाय में दूध मिला है तो उसका धब्बा साबुन या पानी से छूट जाता है, लेकिन केवल लाल चाय बगैर दूध की का धब्बा हो तो उसे गर्म पानी से छुड़ा लेना चाहिए। पान के धब्बे, पान के धब्बे के लिए वस्त्र पर हरी मिर्च, कच्चा आलू या दही रगड़ना चाहिए। तेल के धब्बे, तेल के धब्बे पर बीबी, बेबी पाउडर डाल देना चाहिए। कुछ देर बाद पाउडर पूरे तेल को सोख लेते हैं। वस्त्र में नील कैसे देते हैं? सर्वप्रथम एक चौड़े बर्तन में इतना पानी लीजिए कि वस्त्र अच्छी तरह से डूब जाए। एक सफ़ेद कपड़े में नील को बांधकर पोटली बना लीजिए तथा पानी में डुबाकर गोल गोल घुमाइए। पोटली में से छन कर नील पानी में घुल जाएगी। पाउडर नील के स्थान पर आजकल नील तरल रूप में भी आता है। इसकी तीन चार बूंदें पानी की बाल्टी में डाल दी जाती हैं। पाउडर के स्थान पर हम इसका भी प्रयोग कर सकते हैं। इसके बाद गीले वस्त्र को खोल कर झटक दें। अब उस वस्त्र को नील घुले पानी में डुबोकर जल्दी जल्दी उलट पलट दें। कपड़ों पर नील लगाने के पश्चात कपड़ों को धूप में सुखाएँ। वस्त्रों में कलफ लगाना। सूती वस्त्र में कलफ लगाने के कई लाभ होते हैं, जैसे सूती कपड़ों में सख्ती या कड़ापन आ जाता है। कलफ से कपड़ों में चमक व नवीनता आ जाती है। कलफ लगाने पर कपड़ों की क्रीज अच्छी बनती है। कलफ वस्त्रों के धागों के बीच के स्थान की पूर्ति करता है। इसमें वस्त्रों पर धूल या गंदगी कम जमती है। प्रेस करने में आसानी रहती है। आइए कलफ बनाना सीखें। कलफ कई प्रकार की चीज़ों से बनाया जाता है, जैसे अरारोट, साबूदाना, मैदा, चावल, गोंद आदि से। अरारोट का कफल कलफ सामग्री: अरारोट दो बड़ा चम्मच, पिसी पिसा सुहागा आधा चम्मच, मोम एक चौथाई चम्मच। विधि: एक बड़े बर्तन में अरारोट, सुहागा और मोम को लेकर एक बड़ा चम्मच ठंडा पानी डालिए। अब ऊपर से थोड़ा थोड़ा उब, उबलता पानी डालें तथा एक चम्मच से अरारोट चलाते रहें। जब घोल चमकदार पारदर्शी लेई के समान हो जाए तो समझ लीजिए कि कलफ तैयार हो गया है। अब कपड़ों के अनुसार मोटी कपड़ों पर गाढ़ा व महीन कपड़ों पर पतला कलफ लगाइए। मैदे का कलफ भी अरारोट के कलफ की भांति ही बना, बनाया जाता है। साबूदाने का कलफ सामग्री, साबूदाना 50 ग्राम, सुहागा आधा चम्मच, पानी 500 मिली। विधि, साबूदाने को थोड़े पानी में 15 से 20 मिनट भिगोइए। अब इसमें थोड़ा अधिक पानी डालकर आँच पर पकाइए। आँच कम रखें तथा घोल को चलाते रहें। अब दोनों गल, जब दोनों गल जाएँ तो पिसा हुआ सुहागा मिला दें। अब घोल को पतले कपड़े से छान लें। यह कलफ काफ़ी कड़ा होता है, अतः इसमें पानी डालकर पतला करके लगाएँ। साबूदाने की कलफ में मोम नहीं डालते क्योंकि साबूदाना स्वयं चिकना होता है। चावल का कलफ सामग्री, चावल दो बड़ा चम्मच, मोम एक चौथाई चम्मच, सुहागा आधा चम्मच। विधि, चावल को लेकर उसको पीस लें, फिर उसे पतली छन्नी से छान कर अरारोट के कलफ की तरह बनाएँ व लगाएँ। कलफ के प्रकार, कुछ कपड़ों को अधिक तथा कुछ को कम कड़ा करने की आवश्यकता होती है। इस प्रकार कड़ेपन की दृष्टि से कलफ निम्नलिखित तीन प्रकार के होते हैं: गाढ़ा कलफ, मध्यम कलफ, पतला कलफ। गाढ़ा कलफ, गाढ़ा कलफ तैयार करने में कम पानी डाला जाता है। इसका उपयोग अधिकतर मिलिट्री की ड्रेम, ड्रेस पर, कमीज की कॉलर, नर्स की टोपी व बेल्ट आदि पर किया जाता है। मध्यम कलफ, गाढ़े कलफ में दो गुना पानी डालकर मध्यम कलफ तैयार किया जाता है। इसे सूती साड़ियों, कमीज, फ्रॉक, कुर्तों, स्कर्ट आदि पर लगाते हैं। पतला कलफ, गाढ़े कलफ में चार गुना पानी डा, डालकर पतला कलफ तैयार किया जाता है। इसे महीन कपड़ों, चादर आदि पर लगाया जाता है। वस्त्रों में प्रेस करना, सूती वस्त्रों में कलफ व नील लगाकर सुखाने के बाद हम वस्त्रों को प्रेस करते हैं। वस्त्रों पर प्रेस करने से लाभ, वस्त्रों में सिलवटें दूर हो जाती हैं तथा वे समतल हो जाते हैं। वस्त्रों का आकर्षण व सुंदरता बढ़ जाती है। वस्त्रों में चमक आ जाती है। कपड़ों की क्रीज बन, बनी रहती है जिससे व्यक्ति स्मार्ट दिखाई देता है। वस्त्र टिकाऊ हो जाते हैं।
वस्त्र प्रेस करने से रोगों के जीवाणु नष्ट हो जाते हैं। वस्त्र अनेक प्रकार के रेशों से बने होते हैं, जो कि गुणों में भिन्न होते हैं। अतः इन पर प्रेस करते समय मुख्य तीन बातों का ध्यान रखना चाहिए, ताप, दाब व नमी का। इसे निम्नवत प्रकार से समझा जा सकता है। सूती वस्त्र अधिक ताप, दाब व नमी। रेशमी वस्त्र कम ताप, दाब व नमी। नमी। ऊनी वस्त्र बहुत कम दाब व ताप, अधिक नमी। सिंथेटिक वस्त्र हल्का ताप व दाब परंतु नमी नहीं। आइए बच्चों, अब हम अभ्यास कार्य देखते हैं। जल कितने प्रकार के होते हैं? नाम लिखिए। वस्त्रों की धुलाई क्यों आवश्यक है? मृदु व कठोर जल में कोई दो अंतर लिखिए। किस जल में वस्त्रों पर साबुन लगाने से झाग नहीं होता है? क्या सभी प्रकार के वस्त्र एक ही विधि से धोए जाते हैं? पान के धब्बे किससे छुड़ाए जा सकते हैं? हल्दी के धब्बे किससे छुड़ाए जा सकते हैं? मृदु एवं कठोर जल में कोई दो अंतर लिखिए। तरल नील का प्रयोग कैसे करते हैं? कलफ क्या होता है? अरारोट का कलफ कैसे बनाते हैं? दूसरा प्रश्न, कलफ कितने प्रकार के का होता है? गाढ़े कलफ का प्रयोग कैसे कपड़ों पर करते हैं? सूती साड़ियाँ, कमीज, फ्रॉक, कुर्ता, स्कर्ट आदि पर कैसा कलफ लगाना चाहिए? वस्त्रों पर प्रेस करने से क्या क्या लाभ होते हैं? वस्त्र अनेक प्रकार के रेशों से बने होते हैं, जो कि गुणों में भिन्न होते हैं। अतः इन पर प्रेस करते समय मुख्य किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए? ऊनी वस्त्र पर प्रेस करते समय क्या बात ध्यान में रखनी चाहिए? बच्चों, इसी के साथ ही हमारा आज का यह पाठ यहीं समाप्त होता है। कल नए पाठ के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए सभी बच्चों को बाय बाय।